नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं राहुल गांधी का आज दिन बाहर भी खराब रहा और न्यायालय के अंदर भी खराब रहा। Delhi हाई कोर्ट में उनके खिलाफ दो केसेस थे और दोनों में ही गजब की फटकार लगी है। एक में तो इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन दे दिया हाई कोर्ट ने और एक में उनको माफ़ी मांगनी पड़ी। इसके अतिरिक्त बाहर की दुनिया में जो चल रहा है वो हम देख ही रहे हैं। ममता बनर्जी जो उनकी अलायंस है, उन्होंने कहा कि भाई ये जो मिमिक्री करी उनके सांसद ने, जो बनर्जी उनका सांसद था, माननीय न्यायालय, माननीय माननीय उपराष्ट्रपति जी की, जिसमें कि किसान इशू आ गया, जिसमें कि जाट इशू आ गया, तो जाटों ने आंदोलन शुरू कर दिए हैं, किसानों ने आंदोलन शुरू कर दिए हैं और भारतीय जनता पार्टी तो कर ही रही है। देश के आम आदमी के मन में भी यही है कि उपराष्ट्रपति का ऐसा अपमान नहीं करना चाहिए था और वो संवैधानिक पोस्ट है, संवैधानिक पोस्ट की गरिमा को समझना चाहिए था। अगर हमारे देश के सांसद ही उनको नहीं सम्मान देंगे तो बाकी विश्व कैसे देगा। और उपराष्ट्रपति की गरिमा तो ये है कि उपराष्ट्रपति होने की वजह से केवल वो खाली ना रहें, इसके लिए एक सदन चलाने के लिए उनको कहा गया है। बाकी तो वो उपराष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में पूरी पावर उनके पास ही रहती है। और राष्ट्रपति के आकस्मिक अगर कोई घटना दुर्घटना ईश्वर न करे हो जाती है तो ऐसी स्थिति में अपने आप ही उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति हो जाता है और वो राष्ट्रपति की शपथ अलग से नहीं दिलवानी पड़ती, कुछ करना नहीं पड़ता, वो ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। तो आप सोचो ऐसे गरिमामय पोस्ट के लिए ऐसी मिमिक्री करना कितनी, मतलब इससे ज़्यादा अभद्र मुझे लगता है कुछ कर नहीं, इससे ज़्यादा कुछ गिर नहीं सकते थे। जो धनखड़ साहब स्वयं भी कह रहे हैं, इससे ज़्यादा क्या वो गिरेंगे। प्रधानमंत्री जी ने तो उसमें कहा ही है कि वो तो पिछले बीस साल से इसी तरह का अपमान झेल रहे हैं और अपमान करना इनका काम है, तो फिर देश के लिए अपमान सही है लेकिन काम करते रहिए। माननीय उपराष्ट्रपति जी ने भी ऐसी बात की। इसके बाद ममता बनर्जी का बयान आ गया। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी अगर वीडियो ना बनाते तो शायद ये मामला इतना तूल ना पकड़ता, वहाँ आपस में लोग कुछ खेल गा रहे थे, राहुल गांधी ने वीडियो बना लिया है जिसको जो वायरल हो गया और जिसकी वजह से समस्या खड़ी हुई। आप सोच लीजिए कि ममता बनर्जी भी उनके विषय में कैसा सोचती हैं। और केजरीवाल तो भागे भागे घूम ही रहे हैं। केजरीवाल को आज नोटिस सम्मन था, सम्मन के मामले में कोर्ट के सामने वो ईडी के सामने उपस्थित होने के बजाय पंजाब भाग गए और एक नई बात कह डाली साहब किस लिए बुलाया है। हम सब जानते हैं कि माननीय न्यायालय या जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है वो इन्वेस्टिगेटिंग और इस तरह की इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को या तो आपको गिरफ्तार करके तुरंत लाने का अधिकार होता है, मतलब कस्टडी में लेने का अधिकार होता है, तुरंत लेकर आएगी और बातचीत करेगी, या फिर आपके दरवाजे पर जाएगी और वहाँ पर बयान लेगी। और अगर आपको नोटिस किया जाता है तो आपकी सहूलियत के अनुसार वहाँ पर जाइए। हालांकि पहले भी केजरीवाल ईडी के नोटिस पर वहां जा चुके हैं, बयान भी दर्ज उनका हो चुका है, लेकिन इस बार मामला दूसरा है और वो इसलिए है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में दो जजेस की बेंच में जब मनीष सिसोदिया की बेल चल रही थी तो उस समय ही ऐसा कोर्ट ने कहा था कि आम आदमी पार्टी को पार्टी क्यों नहीं बनाते। अब आम आदमी पार्टी को पार्टी बनाया जाएगा तो भाई एक पार्टी के मुखिया के नाते बुलाया जाएगा। कुल मिलाकर केजरीवाल भी इनसे किनारा काट कर चले गए। देश में प्रदर्शन राहुल गांधी के खिलाफ हो ही रहे हैं और कांग्रेस तो इस तरह की भाषा इस्तेमाल करती ही रही है, लेकिन इस तरह की भाषा का इस्तेमाल न्यायालय में भी संज्ञान लिया जाएगा। मामला ये था कि राहुल गांधी ने पहले तो आपको याद होगा चौकीदार चोर है ऐसा कहा था, तब माफ़ी मांगी थी। फिर उसके बाद राहुल गांधी ने गुजरात कोर्ट में माफ़ी मांगने से मना कर दिया था। मना करने का नतीजा निकला कि उनकी पार्लियामेंट पर चक्कर आ गया था, दो साल की सजा हो गई थी। लेकिन Delhi हाईकोर्ट में एक फ्रेश मामला आया और वो फ्रेश मामला चोर कहने का आया कि भाई ये जेब कतरे हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री जी को जेब कतरा कह दिया, उन्होंने अडानी को जेब जेब कतरा कह दिया, उन्होंने अंबानी को जेब कतरा कह दिया और पता नहीं किसको किसको। इस बात को लेकर एक पीआईएल ऑनरेबल Delhi हाईकोर्ट में फाइल हुई थी। Delhi हाईकोर्ट की पीआईएल पर पहले इलेक्शन कमीशन को लिखा गया Delhi हाईकोर्ट ने, और इलेक्शन कमीशन को जब लिखा था तो इलेक्शन कमीशन ने उनको नोटिस किया था। उस नोटिस के जवाब में वो इलेक्शन कमीशन के सामने उपस्थित नहीं हुए। परिणाम ये निकला कि मामला Delhi हाईकोर्ट में था। Delhi हाईकोर्ट ने आज इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन दिया और डायरेक्शन देते हुए ये कहा कि इनके खिलाफ कठोर एक्शन लिया जाए। आप सोचिए कि Delhi हाईकोर्ट के दो जजेस की बेंच ने ये ऑनरेबल जस्टिस पुष्करना और ऑनरेबल जस्टिस मनमोहन, इन दो जजेस ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को लिखा और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को लिखते हुए ये कहा कि इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई आप करिए, आप इनकी सदस्यता को के मामले को लेकर कोई निर्णय दीजिए। हालांकि हाई कोर्ट ने कोई निर्णय देने से मना कर दिया, लेकिन इलेक्शन कमीशन को एक स्ट्रॉन्ग डायरेक्शन इशू कर दी। ये मुझे लगता है पहली बार कोई मामला हुआ होगा जिसमें हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को किसी भी सांसद के द्वारा अभद्र टिप्पणी प्रधानमंत्री के खिलाफ और भारत के व्यापारियों के खिलाफ, भारत के भद्रजनों के खिलाफ अगर कोई टिप्पणी गलत अमर्यादित की गई है तो फिर इन्होंने उनको डायरेक्शन दिया इलेक्शन कमीशन को। अब इलेक्शन कमीशन इस विषय में क्या करेगा वो देखने की बात है। इलेक्शन कमीशन ने हालांकि मैंने जैसे कहा कि नोटिस जारी किया था। अब एक और तीस मामला था, वो तो और ज़्यादा गंभीर है। Delhi में ही एक बच्ची की मृत्यु हुई। उस मृत्यु के मामले की खबर आई कि साहब वो क्रिमेशन सेंटर पर गई थी, यानी कि जहां पर दाह संस्कार शमशान होता है वहां पर गई थी। वहां पुजारियों ने, हालांकि ये फैशन भी हमारे देश में बन चुका है कि इस तरह का मामला आपको याद होगा कठुआ कांड में क्या हुआ था, इस तरह का फैशन बन चुका है। और ये कहा गया कि वहां पर पुजारियों ने नौ साल की बच्ची का ये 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 कर दिया और उसको मार दिया। उस परिवार के साथ राहुल गांधी मिले भी थे। फिर उसको Twitter पर ट्वीट किया और ट्वीट करते हुए उस नौ साल की बच्ची की आइडेंटिटी डिस्क्लोज कर दी। जबकि हम जानते हैं और हमें सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट हैं तमाम तरह के, जिसमें ये कहा गया कि रेप विक्टिम्स या किसी महिला बच्ची के विषय में अगर कोई इस तरह की कार्रवाई होती है या इस तरह का कोई केस आता है तो उसकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं की जा सकती। यहाँ तक कि न्यूज़पेपर मीडिया वाले भी ये बदले हुए नाम को ऐसा कहते हैं, ये बदला हुआ नाम है, ऐसा करते हैं। वीडियो फोटो तो डालना बहुत बहुत ज़्यादा कठिन काम है। कठुआ कांड में आपको याद हो, कठुआ मतलब जम्मू कश्मीर के कांड में एक लड़की का पुजारियों के द्वारा रेप किए जाने की का एक एफआईआर हुई थी। उस मामले में सभी मोस्टली सभी न्यूज़ ये न्यूज़ चैनलों ने उसमें लड़की का जो जो मृतक लड़की थी उसका फोटोग्राफ दिखाया था। इस बात को लेकर Delhi हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया था और 11 बड़े चैनलों पर एक पेनल्टी लगाई थी दस दस ग्यारह ग्यारह लाख रुपए की। यहाँ तक कि एनडीटीवी ने तो ये कहा कि हम सब पेनल्टी पे करने को तैयार हैं, तो फिर ऑनरेबल हाई कोर्ट ने ये कहा था कि पेनल्टी पे करना फाइनल उद्देश्य नहीं है, उद्देश्य तो ये है कि आप कानून का पालन कैसे करेंगे, इसलिए ये पेनल्टी पे करने से तुम बच नहीं जाओगे, हम तुमको डिस्चार्ज नहीं कर देंगे। वो मामला मेरा मेरा जहाँ तक अनुमान है वो मामला अभी भी जीवित है। यानी कि कोई भी ये ये हाई कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है, किसी भी रेप विक्टिम या फिर छेड़छाड़ का विक्टिम या फिर स्टॉकिंग का विक्टिम अगर कोई है तो उसके खिलाफ उसकी फोटोग्राफ्स, उसकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं की जा सकती, ये कानून है। अब राहुल गांधी तो राहुल गांधी ठहरे, विपक्षी होने के नाते केंद्र सरकार को घेरने के उद्देश्य से या केंद्र सरकार को घेरने के लिए वो किस हद तक चले जाते हैं ये भी उनको स्वयं भी नहीं मालूम कि वो किस हद तक गिर जाते हैं उसमें। इसलिए उन्होंने क्या किया कि लड़की की आइडेंटिटी डिस्क्लोज कर दी, उसके परिवार की आइडेंटिटी डिस्क्लोज कर दी। मामला Delhi हाई कोर्ट पहुंच गया। Delhi हाई कोर्ट ने उनको सब नोटिस करके बुलाया। तो आज उनके वकील ने अनकंडीशनल, मतलब किसी बिना किसी कंडीशन, क्योंकि ये मामला बड़ा कठिन है और इस मामले में तो बड़ी जेल हो सकती है, इसलिए इस मामले में उन्होंने सीधी माफ़ी मांग ली और कहा साहब हम इसको डाउन कर देंगे। हालांकि उनके वकील ने ये भी कहा कि साहब ये जो मामला चल रहा है इस मामले में मन मतलब माननीय न्यायालय में जो मामला चल रहा है, अगर वो उस समय रेप रेप विक्टिम थी, मतलब आज पुलिस कह रही है क्योंकि पुलिस ने जो रिपोर्ट लगाई उसमें पुलिस ने कहा कि हमको रेप के कोई एविडेंसेस नहीं मिले हैं, हमें उसमें छेड़छाड़ के या गलत होने के कोई एविडेंसेस नहीं मिले हैं, तो फिर इसमें ये केस मेड आउट ही नहीं होता। ये केस तभी मेड आउट होगा जब हम इसमें कुछ मामला पकड़ पाएंगे। अभी तक इसमें कोई मामला नहीं मिल रहा है। तो राहुल गांधी के एडवोकेट ने कहा कि साहब जिस समय राहुल गांधी ने ट्वीट किया था उस समय वो रेप विक्टिम थी और इसलिए मामला बनता नहीं है। लेकिन बात यहाँ पर हाईकोर्ट भी ये जो कह रहा है कि भाई थी या नहीं थी वो अलग बात है, लेकिन आइडेंटिटी तो डिस्क्लोज नहीं की जा सकती। अगर कोई रेप विक्टिम है भी, कोई कोई ऐसा मतलब महिला उत्पीड़न का विक्टिम है भी, तो भी उसके उसकी और उसके परिवार की आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं की जा सकती, केवल उनका नाम बदला हुआ दिया जा सकता है। स्टोरी बनाइए, स्टोरी बनाकर स्थान और नाम बदल कर दे दीजिए। लेकिन इस मामले में राहुल गांधी ने बाकायदा उनका नाम, उसके उनके परिवार के साथ फोटोग्राफ्स और वो सब डाले थे। भाई ये ये जो टूरिज्म है ना, रेप टूरिज्म, ये टूरिज्म में गए हुए थे राहुल गांधी।
या फिर वो ये जो क्रिमिनल टूरिज्म है, इस टूरिज्म को निभा रहे थे, इसलिए वो फोटोज़ उन्होंने डाल दी थी। Delhi हाई कोर्ट ने संज्ञान लिया था। Delhi हाई कोर्ट ने पहले आदेश दिया था कि इन फोटोग्राफ्स को डाउन कर लीजिए, इन फोटोग्राफ्स को यहाँ पर हटा लीजिए। क्या आप चाहते हैं कि हम इस पर ऑर्डर करें? आप शुक्र करिए कि हम इस पर ऑर्डर अभी नहीं कर रहे हैं। आप इस पर अगर माफ़ी मांग रहे हैं या आप इस पर स्वीकार कर रहे हैं कि इसको वो डाउन कर रहे हैं और अनकंडीशनल ऐसा कह रहे हैं, तो फिर अभी हम आपके खिलाफ एक्शन नहीं ले रहे हैं। आप अगर चाहते हैं एक्शन लेना तो फिर आप नहीं बदलेंगे, नहीं तो हम एक्शन लेंगे। Delhi हाई कोर्ट के इस प्रकार तर्क तर्क बहस में या उनकी जो टिप्पणी थी उसके बाद उनके वकील ने कहा साहब हम अनकंडीशनल इसको डाउन कर लेंगे, अनकंडीशनली हम इस बात को यहीं पर पी जाएंगे, खा जाएंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो राहुल गांधी, मतलब आप देखो, प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, उनको राष्ट्रीय लीडर का दर्जा प्राप्त है, उनकी पार्टी उनके पीछे चल रही है, लेकिन वो फाउल फेंक ही जाते हैं। इसी को पॉलिटिकल मेजोरिटी मैच्योरिटी कहते हैं। और अभी तक राहुल गांधी में पॉलिटिकल मैच्योरिटी नहीं आ पाई है। वो लौंडे ही दिए, मतलब वो जो जो यहाँ कनपुरिया भाषा में कहते हैं कि वो लौड़ा ही देते घूम रहे हैं अभी भी। क्या कहेंगे आप? आप इस पर ज़रूर निश्चित रूप से एक कमेंट करके बताएंगे कि आखिर राहुल गांधी के इस स्वभाव के आधार पर उनको क्या कहा जाए, उनके कैरेक्टर को क्या कहा जाए। मैं तो उनको नकली गांधी वैसे ही कहता हूँ। मैं ये भी कहता हूँ कि वो तो योग्यता तो छोड़ दीजिए, अयोग्य होने लायक भी नहीं है, लेकिन फिर भी आपकी टिप्पणी का इंतज़ार ज़रूर रहेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।